नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी है लडकी पर इमोशनल अत्याचार। घर में बहुत चहल पहल चल रही थी। माँ बाबूजी कमरे के अंदर और एक मनु चाचा जी कमरे में अंदर आ जा रही थी। कमरा अंदर से बंद था। ऋचा कॉलेज से घर आई। उसने देखा दोनों बहनें बाहर बैठी हैं, बाहर और लोगों की चहल पहल है। उसने आते ही पूछा, माँ बाबूजी कहाँ हैं? उसकी माँ सौतेली थी और उसकी दो बहनें सौतेली थी। वह बड़ी थी, थोड़ी सी पक्के रंग की थी। उसकी शादी की बहुत जगह पर बात करती थी, मगर बात बन नहीं रही थी। दो साल से वही लोग तलाश कर रही थी और अचानक ही घर आकर बोला कि शादी तय कर दी है, कल शादी है और मेहमानों को भी बुला लिया था। वही तो कॉलेज गई हुई थी, उसको कुछ पता नहीं था। वही शोध कर रही थी, पी एच डी का आखिरी साल चल रहा था, थोड़े दिनों में परीक्षा होने वाली थी। उसने घर में इतने लोगों को देखा तो पूछा, क्या बात है? दोनों बहनें चहमक चहक कर बोली, दीदी आपकी शादी तय हो गई है। वही बोली, ऐसी कैसी तय हो गई है, मैंने तो लड़के को भी नहीं देखा है, ऐसी कैसी तय हो गई। थोड़ी देर में उसके पिताजी बाहर आए, बोली, बहुत मुश्किल से रिश्ता मिला है, मैं लड़का और घर देख लिया है, सब अच्छा है और वे लोग कल ही शादी चाहते हैं, इसलिए मैंने रिश्तेदारों को बुला लिया है, कल तुम्हारी शादी है। वही तो जैसे आसमान से ज़मीन पर गिर पड़ी। उसको लगा दाल में कुछ काला है। बहुत कहा, उसकी माँ ने आकर उसको डांट दिया, बहुत मुश्किल से तो तुम्हारी शादी तय हुई है, तुम्हारी पक्के रंग के कारण तुम्हारी शादी कहीं हो नहीं रही थी और अब तुम इसके अंदर भी ना नुकुर कर रही हो, लड़का देखने की बात कर रही हो। मैं कह रही हूँ करो, यही शादी तो होकर रहेगी। पापा के ऊपर विश्वास करो, अगर तुम शादी नहीं करोगी तो पीछे की दोनों बहनों की शादी कैसी होगी। उसने अपने पिता की तरफ देखा, मगर कहते हैं ना, जब माँ मर जाती है तो पिता भी सौतेला हो जाता है। यहाँ पर भी वही हाल था, वही भी सौतेला जैसा भी व्यवहार करता था। उसने डांट कर और प्यार से उसको समझाया कि तुमको शादी तो करनी ही पड़ेगी, अब शादी के लिए मना करोगी तो हमारी इज्जत का क्या होगा, हमारी इज्जत का तो ख्याल रखो। वह क्या करती, भावना में बह गई। उसने दूसरे दिन ऋचा की शादी हो गई। शादी के थोड़ी देर पहले भी उसने देखा कमरा अंदर से बंद है, मगर खिड़की थोड़ी सी खुली है। उसने देखा उसकी पापा जी बहुत सारी नोटों की गड्डियाँ गिन रही थी। दो हजार की गड्डियाँ थी और बहुत सारी थी। उसका माथा ठनका कि मेरे पिता के पास तो इतना पैसा ही नहीं है, यह पैसा कहाँ से लाए। मगर बेचारी क्या करती, मजबूरी में शादी करनी पड़ी।
शादी करके ससुराल गई, वहाँ भी उसको कोई हंसी उल्लास वाला कोई खुशी का माहौल नहीं दिखा। उसने देखा ठंडा ठंडा सा व्यवहार था। उसकी सास ने उसकी नौकरानी को बोला, इसको कमरे में ले जाओ। कमरा थोड़ा सजा हुआ था। कपड़े बदलने के बाद उसने सोचा बाहर जाकर के खाना खा लेती हूँ, सबके साथ बैठती हूँ। मगर उसकी सास ने उसको बोला, कमरे में खाना आएगा, खाना खा लेना, नाश्ता कमरे में आएगा, कमरे में नाश्ता कर लेना, बाहर सबके साथ बैठने की ज़रूरत नहीं है। ऋचा बड़ी हैरानी हुई। उसने देखा अभी तक उसका पति भी नहीं आया है। सुबह से रात हो गई। रात को दो बजे तक इंतजार करती करती सो गई। देर रात को उसका पति विनोद घर आया। उसने उसको सोता देखा और चैन की सांस ली। सुबह उठते ही तैयार होकर के वापस निकल गया। सुबह ऋचा नहा कर तैयार होकर अपनी सास के पास गई। उसने पूछा कि विनोद नहीं दिखे, अभी तक आए नहीं क्या? सास बोली, तुम तो सो रही थी, घोड़े बेचकर वही तो चले भी गए। उसने कहा, देर से आए थे तो मुझे उठा देते, क्या फ़र्क पड़ता, मैंने तो अभी तक अच्छी तरह उनसे बात भी नहीं करी है। उसकी सास उसको भला बुरा बोलने लगी और बोला, अपने कमरे में से तुम्हें बाहर आने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारा खाना पीना सब वहीं पहुंच जाएगा, तुमको कोई बात की कमी नहीं रहेगी। अब तो उसको जो लगा जरूर कुछ दाल में काला है। ऐसे ही दो दिन और बीत गए। तीसरे दिन वही सोई नहीं। उसका पति घर आया। उसने उसको जागते हुए देखा तो उससे बात करने की कोशिश करी तो वही दूसरी तरफ मुँह करके सो गया। बोला, मैं बहुत थक गया हूँ, कल बात करेंगे। अब तो इसका दिमाग बहुत ही गर्म हो गया। उसने कहा, हो न हो जरूर कुछ न कुछ यही लोग मुझसे छुपा रहे हैं। उसने सुबह जब विनोद नहाने गया तब उसने उसका फ़ोन लिया और देखा तो उसमें उसके बीवी बच्चों की तस्वीर थी। अब उसकी बात समझ में आई। उसने फ़ोन छुपा दिया और खुद जाकर लेट गई। जब विनोद चला गया तब उसने फ़ोन में से सब चेक करके उसकी पत्नी के फ़ोन पर फ़ोन करा। पत्नी ने सोचा पति का फ़ोन है। बोलती है, अब तक कहाँ हो, अभी तक तुम उस रिचा के पास ही हो क्या, अब तुम्हारा मन बदल गया है? और जोर जोर से बोलने लगी, नई पत्नी आते हुए पुरानी पत्नी को भूल गई। ऋचा को तो यही सब सुनना था। उसने यही सब अपने फ़ोन की रिकॉर्ड कर लिया और फ़ोन बंद कर दिया। उसने अपनी सास के पास जाकर के उनसे बहुत झगड़ा करा। उसकी सास ने कहा, मैं जैसा कहती हूँ तुमको वैसा ही करना पड़ेगा। जब सब जने आएंगे तब तुमको अपने आप को विनोद की पत्नी के रूप में ही प्रस्तुत करना है।
मेरी और तुम्हारे पिता की इज्जत का सवाल है। उसने कहा, ठीक है, मेरे को परीक्षा देनी है और नौकरी करनी है। सास ने कहा, तुमको जो करना है करो, मगर मुझे इस बारे में कोई बात ना करो। उसने अपने पिता और माँ को फ़ोन लगाया तो पिता ने अपनी इज्जत की दुहाई दे कर के, तेरी बहनें बैठी हैं, उसकी शादी करनी है, तो घर आने का तो सोचना ही मत, नहीं तो लोग मेरी इज्जत उछालेंगे। तुझे तो कोई भी हालत में वहीं रहना है, बहुत मुश्किल से शादी करी है, अब तेरी बहनों की शादी करनी है, इसलिए अब तेरे को यहाँ नहीं आना है, वही तेरा घर है, वहीं मरखब, जो करना है कर। उसकी माँ ने पिता के हाथ से फ़ोन छीन करके उसको बहुत ज़ोर से डांट लगाई और बोली, अपनी माँ को तो खा गई, अब हम सबको भी खाने वाली है क्या? जा यहाँ से, मेरे घर कभी मत आना। यही तो एकदम सकते में आ गई। थोड़ी देर रोती रही, फिर उसने देखा अब मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। पूरी आत्मविश्वास से भर के आगे की तैयारी करने के लिए जुट गई। उसने अपनी सास से बोला, मुझे परीक्षा देने दो, कॉलेज जाने की अनुमति दो और गाड़ी दें। उसकी सास ने एक ड्राइवर के साथ में उसको एक गाड़ी दे दी। बोली, तुमको छोड़कर जाएगा और लेकर आएगा, और तुमको जो करना है वही करो, मेरी तरफ से कोई रोक टोक नहीं है, मगर अब तुम मेरे बेटे के बारे में मुझे नहीं पूछोगी और कोई सवाल नहीं करोगी। खाना पीना रहना, इसमें तुम्हारी कोई बंदिश नहीं है, जहाँ जाना है जाओ, मगर मुझसे मगजमारी मत करो, और कोई भी आए तो तुमको विनोद की बहू की तरह ही पेश आना है। उसने थोड़ी आनाकानी करी तो सास को गुस्सा आ गया। बोला, पूरा एक करोड़ रुपया देकर तुमको खरीदा है, तुम्हारे बाप ने तुमको कुछ बताया नहीं, पैसा लेकर के बैठ गए घर में और तुम यहाँ मेरे से मगजमारी कर रही हो। अब तुम कुछ नहीं कर सकती, तुम हमारी गुलामों खरीदी हुई। अब उसको यही बात समझ में आई कि वहाँ पैसे की चहल पहल क्यों हो रही थी, पापा के हाथ में इतनी मोटी पैसे की गड्डियाँ क्यों थीं, उनका दिल बेटी को बेचने कैसे मान गया। अब उसने सोचा, मुझे थोड़ा समझदारी से काम लेना चाहिए। सबसे पहले तो यह पता करना है कि उन्होंने एक पत्नी के होते हुए मुझसे दूसरी शादी क्यों की और इसके पीछे क्या कारण है। उसने घर के अंदर काम करने वाले नौकरों से सबसे बहुत कुछ अच्छा व्यवहार करना चालू करा। एक दिन ड्राइवर ने अपनी मालकिन से छुट्टी मांगी और कुछ पैसे मांगे तो उसने मना कर दिया और डांट लगा दी। तो ड्राइवर अपनी मालकिन से नाराज था। उधर रिचा का थीसिस पूरा हो गया था, उसने कॉलेज में अप्लाई कर दिया था। वहाँ से उसका अपॉइंटमेंट लेटर आ गया। उस दिन ड्राइवर बहुत दुखी था।
उसने उनसे पूछा कि ड्राइवर काका क्या बात है, आप बहुत दुखी हो। ड्राइवर ने बोला, मेरी माँ बहुत बीमार है, गांव में है, उनके इलाज के लिए पैसे मांगे तो उन्होंने नहीं दिए और छुट्टी के लिए भी मेरे को मना कर दिया। मुझे तुम्हारे लिए भी बहुत दुख होता है, तुम इनकी बली का बकरा बन गई हो। करोड़ों रुपए के सामने एक करोड़ तो कुछ नहीं है जो तुम्हारे पिताजी को दिया गया है। अब ऋचा का माथा ठनका। उसने ड्राइवर को विश्वास में लेते हुए बोला, अब मुझे बताइए क्या बात है, मैं किसी को भी नहीं बताऊंगी। ड्राइवर ने कहा, उनके दादाजी की करोड़ों की संपत्ति है, पूरे परिवार का इकलौता वारिस है, लड़का विनोद है, मगर इसकी हरकतें और उसकी माँ की हरकतें दादाजी को बिल्कुल पसंद नहीं है। तो उन्होंने सारी संपत्ति विनोद की शादी अगर सजातीय परिवार में हो जाती है तो उसकी पत्नी के नाम करनी है। ऐसा कहकर उन्होंने वसीयतनामे में सारी संपत्ति विनोद की सजातीय पत्नी के नाम कर दी है, जबकि विनोद तो पहले से ही अपनी प्रेमिका से विवाह कर चुका है। तब इन लोगों ने तिकड़म लगाई और तुम्हारे पिताजी को फंस लिया। तुम्हारे पिताजी पैसे की बाजी निकले और उन्होंने अपनी बेटी को एक करोड़ में बेच दिया। तुम्हारे दादा ससुर जी के स्वर्गवास के बाद यही तुमसे बिल के पेपर अपने नाम करवा कर तुम्हारा भी पत्ता साफ कर देंगे, या तो तुम्हें रास्ते से हटाने के लिए तलाक देंगे या ऊपर ही पहुंचा देंगे। संभल के रहना बेटी, तुम तो मेरी बेटी जैसी हो। यही सब सुनकर के ऋचा एकदम चौंक गई, मगर उसने अपने चेहरे की हकीकत को छुपा लिया और घर में भी एकदम नॉर्मल बनी रही। एक दिन उसको कॉलेज से अपॉइंटमेंट लेटर आ गया। उसी दिन में ड्राइवर के साथ जाकर कॉलेज में ज्वाइन कर लिया और वही एक दो रूम रसोई का घर ढूंढ के किराए पर ले लिया और उसमें धीरे धीरे करके सामान बसा लिया। एक दिन उसने ड्राइवर से बोला, अच्छा आप यही तो जानते होंगे कि वह विनोद रहता कहाँ है अपने परिवार के साथ। वह ड्राइवर के साथ उसके घर गई। उसकी पत्नी को यही नहीं बताया कि वह कौन है और उससे दोस्ती करने की कोशिश करी, साथ में फोटो खींची, चाय पी, फिर बोली तुम्हारी एल्बम तो दिखाओ। एल्बम देखती देखती उसने उससे बोला, थोड़ा पानी लेकर आओ ना। विनोद की पत्नी पानी लेने गई। उसने चुपचाप एक शादी की फोटो निकाल कर अपने बैग में रख ली और जल्दी जल्दी एल्बम देखकर बंद करके और बाहर आ गई। पानी पिया, बोली अब मैं चलती हूँ, मैं ऋचा हूँ, विनोद की पत्नी जिससे उसने धोखे से शादी करी है, क्या तुमको पता है? तो वह हंसते हुए बोले, मुझे तो सब मालूम है, तुझे तो एक करोड़ में खरीदा है, बस थोड़ी देर की मेहमान हो फिर तो तुम्हारा पत्ता कट जाएगा। अच्छा हुआ तुमसे मिलना हो गया, नहीं तो मन में एक मलाल रह जाता कि मैं तुम्हें देख भी नहीं पाई और तुम चली गई। बोलती है अब निकल घर से, थोड़े दिन में मन से भी निकाल दी जाएगी, तब मैं अपने ससुराल पहुंच जाऊंगी। और उसके मुंह पर दरवाज़ा बंद कर देती है। रिचा को समझ में आ गया कि यह इन सब लोगों की मिली भगत है और यह मेरा पता सब कर दे देंगे। पैसे आते ही उसने ड्राइवर की मदद से सब जगह जाकर पेपर वगैरह तैयार करवा लिए। सबूत इकट्ठे करते हुए यही भी सब उसके साथ लगा दिए। पुलिस में कंप्लेंट भी कर दी और बोला एक्शन में कहूँ तब लेना। थोड़े दिनों में दादा की जी का स्वर्गवास हो गया। दादाजी के अंतिम दर्शन के लिए भी उसे नहीं ले जाया गया। उसने नौकरों से बात करके और भी सबूत जुटा लिए और आराम से आकर सो गई। तीन दिन बाद विनोद और उसकी सास दंदनाते हुए आए। पूरे वसीयत के पेपर और तलाकनामा उसके सामने रखा और बोला अभी के अभी इस पर दस्तखत कर।
वही एकदम संयत रही, बोली रख तो सुबह कर दूंगी पढ़कर, मुझे भी तुम्हारे साथ कोई रहने में दिलचस्पी नहीं है। तुम तुम्हारी रास्ते में मेरी रास्ते। माँ बेटी ने सोचा हमारी चाल कामयाब हो गई, पैसा भी पूरा मिल जाएगा, थोड़ा इसको दे देंगे, नहीं मानेगी तो रास्ते में से हटा देंगे। अब ऐसा तो है नहीं तो थोड़ी पैसे देकर कि और इसे तलाक ले लेंगे, सब पैसे के हम मालिक बन जाएंगे। बहुत सारे दिवा स्वप्न देखते हुए दोनों सो गए। दूसरे दिन सुबह उसने पहले पुलिस को इन्फॉर्म करा और पेपर बदल कर तलाकनामे के पेपर पर जो उसने बनवाया था उस पर साइन करके और प्रॉपर्टी के पेपर पर साइन नहीं करी क्योंकि वही उसके नाम पर थी। पेपर अपने पति विनोद को हाथ में थमाई। विनोद बहुत खुश था। उसने जैसे ही पेपर देखी उसने बोला यह पेपर वे नहीं है जो मैंने दिए थे। उसने कहा यह मेरी तरफ से तुम्हारे लिए उपहार है, तुम मुझे क्या तलाक दोगे, मैं तुम्हें तलाक दे रही हूँ और पुलिस में फरियाद कर दी है। दो दिन पहले ही पुलिस आती ही होगी तुम दोनों को पकड़ने के लिए। उसकी सास और वही इज्जत की दुहाई देते हैं, तुम्हारी हमारी इज्जत चली जाएगी, यह क्या कर रही हो, तुम चाहे तो पूरा पैसा ले लो मगर चुपचाप यहाँ से चली जाओ, तलाक वलाक का झंझट छोड़ो। उसने कहा था कि तुम थोड़े दिनों में मुझे अपने रास्ते से हटा दो, मार डालो जला करके या कुछ भी करके और सब संपत्ति हथिया लो। मुझे तुम्हारी सारी मंसूबे पता हैं। पहले मेरे पिताजी को फंसाया, पैसे का लालच देकर मुझे और मेरी ज़िंदगी को नरक बना दिया, तुमको ऐसे ही नहीं छोड़ूंगी। उसका पति बमा उसको अपशब्द बोलते हैं और पार करने वाले ही होते हैं कि पुलिस आ जाती है और दोनों को गिरफ्तार में ले लेती है और बोलती है तुम लोगों ने पहले ही उसको बहुत परेशान किया है, इसलिए हमको बहुत दिन पहले ही पुलिस कंप्लेंट लिखवा दी थी और बोला था फ़ोन करूँ तब आना, और आज वही दिन आ ही गया है।
को बोला, you are under arrest. वे रिचा को बोलते हैं, तुम्हारी जैसी हिम्मत हर लड़की दिखाए जिस पर अत्याचार हो रहे हैं तो यही नौबत कभी ना आए, यही एक सबक है। वही भी उनके सामने ही अपनी सूटकेस लेकर निकल जाती है कि मैंने तुम्हारा रिश्ता और तुम्हारा घर दोनों छोड़ दिया है, अब मेरा तुमसे और मेरे पियर वालों से कोई वास्ता नहीं है। और वही अपनी नई घर की ओर निकल पड़ती है। विचार करती है इन पैसों का क्या करूं, फिर विचार करती है कि मेरी जैसी परेशान और घर से ठुकराई हुई लड़कियों के लिए अपना घर खोल देता हूँ, जहाँ उनको हिम्मत हौसला और अपनापन मिले, कुछ कर दिखाने का मौका मिले और ससुराल वालों की और अपने माँ बाप की स्वार्थ के आगे उनकी इज्जत की दुहाई के आगे घुटने टेक करके अपने आप को खाई में धकेल देने वाली लड़कियाँ जो समाज की ठुकराई हुई जाती हैं, उन सब के लिए एक प्यार भरा आशियाना खोलने का मन बनाती है और काम में जुट जाती है। उनके मुंह पर एक संतोष की लकीर होती है कि उसने जो किया वही सही किया और आगे भी वह निसहाय लड़कियों को सहारा देकर सबल बनाएगी ताकि उनका कोई शोषण न कर सके, इज्जत की दुहाई देकर उन्हें बेइज्जत न कर सके। धन्यवाद दोस्तों, अगर ये मेरी कहानी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं ऐसी और नई कहानियों के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।